Hello friends, data communication के लेक्चर नंबर 10 में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं मल्टीप्लेक्सिंग। मल्टीप्लेक्सिंग का ऐसे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लेक्चर में हमने बना रखा है, अगर आप मोर डिटेल में जाना चाहें तो वहाँ डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लेक्चर में आप मल्टीप्लेक्सिंग, डीमल्टीप्लेक्सर दोनों इलेक्ट्रॉनिक सर्किट कंप्लीट बना हुआ है, उसका डिटेल भी हमने बता दिया है, उसको आप देख सकते हैं। लेकिन अभी हमारे डिस्कशन का मल्टीप्लेक्सिंग का मतलब एक छोटी सी बात है जिसको आपको ध्यान में रखना है। Multiplexing means many is to one, multiplexing means many is to one. और डी मल्टीप्लेक्सिंग की अगर हम बात करें तो demultiplexing means one is to many, just एक दूसरे का अपोजिट है। इतना ही बात अभी आपको ध्यान में रखना है। ऐसे मल्टीप्लेक्सिंग को डिफाइन अगर करना हो तो कैसे करेंगे कि multiplexing is a method by which multiple analogue और डिजिटल सिग्नल, आइदर एनालॉग कम्युनिकेशन या डिजिटल कम्युनिकेशन, दोनों में इस्तेमाल किए जाते हैं। इसलिए ऐसा कोई नहीं है कि एनालॉग के लिए अलग मल्टीप्लेक्सिंग हुआ, डिजिटल के लिए, दोनों में से कोई भी सिग्नल आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। Are combined into one signal line over a shared medium. अब जरा देखिए, अगर हम नेटवर्क में डेटा को ट्रांसमिट करना चाहें तो क्या करेंगे। हमारे पास है तीन फिगर है, फिगर ए, फिगर बी और फिगर सी। ये तीनों फिगर को हम बारी बारी से देखेंगे। सबसे पहले हम फिगर ए की बात करें तो यहाँ पर देखिए हमारे पास कंप्यूटर है C one, C two, C three और सी फोर। अगर हम cable direct end to end communication की बात करें, डायरेक्ट फिजिकल केबल की बात करें तो क्या होगा समस्या, जरा देखिए। हमको सी वन से सी थ्री को कम्युनिकेट करना है तो सिंगल केबल हमने लगा दिया, कम्युनिकेशन चैनल। सी टू को सी फोर से जोड़ दिया। लेकिन क्या होगा अगर सी वन सी टू से कम्युनिकेट करना चाहे, सी वन सी फोर से कम्युनिकेट करना चाहे, सी फोर सी थ्री से कम्युनिकेट करना चाहे या सी टू सी थ्री से कम्युनिकेट करना चाहे तो फिर क्या करेंगे। अभी तो हमारे पास कोई विकल्प नहीं है, हम तो सीधे सीधे फिजिकल केबल लगा दिए। आ केबल लगाने से फ़ायदा क्या है ज़रा सा देखिए। यहाँ पर जो कम्युनिकेशन लाइन है, ये कम्युनिकेशन लाइन, यहाँ पर जो दोनों प्रोसेसर हैं, मान लेते हैं हमारा processor one G B P S data communication rate है, यहाँ भी one G B P S है, लेकिन दोनों के बीच फाइल जो हम कम्युनिकेट कर रहे हैं ये फाइल वन एम बी का है। अब बताइए कि ये जो Communication लिंक है हमारा one G B P S, G B P S मतलब गीगाबाइट पर सेकेंड, फाइल हमारा वन एम बी का है। इसका मतलब है कि एक सेकेंड के one by one thousand second, अगर हम बाइनरी की बात करें तो वन जीरो टू फोर होता है, लेकिन हमें नॉर्मल समझने के लिए वन थाउजेंड ही हम काउंट करें तो कितने कम समय में ये डेटा ट्रांसफर होगा। और फिर हमको इस लाइन को तो हमको परमानेंट लगा के रखना होगा। अब परमानेंट लाइन हम कनेक्ट किए हैं, लेकिन हमारा काम कितने देर तक आया जब हम डेटा ट्रांसमिशन करना चाहें, और वो भी वन सेकेंड के वन थाउजेंड टाइम, मतलब मिली सेकेंड। अब आप सोचिए कि वन मिली सेकेंड तक हमने Communication चैनल का इस्तेमाल किया और उसके लिए हमने Communication लिंक बना के रखा परमानेंट। अगर हंड्रेड एम बी पी एस हो तो और थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा, टेन मिली सेकेंड का समय लगेगा। लेकिन रियल लाइफ में one milli second, ten milli second, hundred milli second का क्या मतलब है? कुछ नहीं। और हम परमानेंट कनेक्शन कर दिए हैं पहला। दूसरा समस्या, मतलब ज़्यादातर हमारे कहने का सीधा मतलब है कि ज़्यादातर समय के लिए ये जो हमारा Communication चैनल है, Communication मीडियम है, ये आइडल रहने वाला है, इसका कोई उपयोग नहीं होगा, पहली बात। दूसरा, अगर हम सी वन को सी फोर से जोड़ना चाहें तब हमारे पास एक ही विकल्प है कि हम अपने कंप्लीट डिज़ाइन को बदलें, यहाँ से एक दूसरा चैनल हम लगाएं जो यहाँ पर आए, इनको आपस में जोड़ दें। यहाँ से एक नया चैनल हम C two to C three कर दें, सी वन से सी टू का चैनल बना दें, सी थ्री से सी फोर का चैनल बना दें। इसका मतलब है कि अब हम टोपोलॉजी के लेवल पर बात करें तो मेश टोपोलॉजी की बात कर रहे हैं, जिसमें जितने भी कंप्यूटर को आपस में जोड़ना, हर कंप्यूटर को हर दूसरे कंप्यूटर के साथ डायरेक्ट लिंक होना चाहिए, तब फिर कंप्यूटर डिसाइड करेगा जिनको मैसेज भेजना हो भेज सकता है। लेकिन ये सिर्फ चार सिस्टम की बात है, तो जिसमें केबल देखिए हमारे पास सिक्स सेपरेट केबल जोड़ने होंगे। अगर आठ होता तो क्या होता, सिक्सटीन होगा तो क्या होगा, और अगर वन हंड्रेड कंप्यूटर को जोड़ना हो तो हर कंप्यूटर को निन्यानवे केबल पैरेलल में रन करना होगा।
आप अंदाज़ा लगाइए कि ये कितना मुश्किल काम होगा नेटवर्किंग के लिए, कंप्यूटर को जोड़ने के लिए, और डेटा Communication हम चाहते हैं। और ऐसी स्थिति में जितना केबल हम लगाएंगे क्या उनका पूरा इस्तेमाल होगा? उस केबल का यूज होगा? बिल्कुल नहीं। ये तो आप देख रहे हैं कि एक वन मिली सेकेंड के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। जब डेटा ट्रांसफ़र करना होगा तो one millisecond, ten, two millisecond, five millisecond तक यूज होगा, बाकी घंटों घंटों वो आइडियल रहेंगे, उनकी कोई यूज नहीं है। क्योंकि हमारा Communication लिंक जो है वो बहुत फास्ट है, हमारे पास डेटा छोटे-छोटे हैं और जिनको जब ज़रूरत होती है हम ट्रांसफ़र करते हैं। नेटवर्क का यही मतलब है कि जब ज़रूरत होगी तो शेयर करेंगे रिसोर्स, फाइल शेयरिंग की बात हो, मेमोरी शेयरिंग की बात हो, प्रोसेस शेयरिंग की बात हो, तो जब ज़रूरत होगी तभी करेंगे। अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि प्रैक्टिकली ये काम कितना टफ है। इससे बचने का उपाय क्या है? तो इस समस्या से बचाने का जो व्यवस्था है उसी को हम बोल रहे हैं multiplexing. हमने विचार किया कि हम ऐसा कनेक्शन करेंगे ही नहीं। हम क्या करेंगे, जितने भी हमारे पास सिस्टम हैं इन सारे सिस्टम को एक यूनिक नाम हम दे दें, C two, C three, C four, यहाँ पर हम कर दें C five, C six, C seven, C eight. और डेटा कम्युनिकेट करने का जो प्रोविज़न है, यहाँ पर हमने दो लाइन दिखाया है, लेकिन प्रैक्टिकली आप मान के चलिए कि ये सिंगल लाइन है। अब हम एंड टू एंड Communication की बात नहीं कर रहे हैं, हमने एक मल्टीप्लेक्सर सिस्टम लगा रखा है और जितने भी कंप्यूटर हैं उन सबको उसी मल्टीप्लेक्सर से ऐड कर दिया। अब अगर हमारे पास फोर सिस्टम है तो जो वन मिली सेकेंड तक हम इस्तेमाल कर रहे थे, चारों अगर वन वन मिली सेकेंड करेंगे तो फोर मिली सेकेंड तक यूज कर सकते हैं आप। आप सोच लीजिए कि अगर यहाँ पर हम वन थाउजेंड भी लगा दें, वन टेन थाउजेंड लगा दें, क्या फ़र्क पड़ता है? मल्टीप्लेक्सर तो मल्टीप्लेक्स कर लेगा उनको। अब multiplexing के बाद इस डेटा को हम सिंगल चैनल से, सिंगल Communication लिंक से भेजते हैं दूसरे साइड में। लेकिन दूसरे साइड में भी अब इंडिविजुअल कंप्यूटर को हम नहीं भेज रहे हैं, हम डीमल्टीप्लेक्सर को भेज रहे हैं। मतलब यहाँ से सेपरेट सिग्नल, यहाँ कॉमन सिग्नल, और कॉमन सिग्नल के बाद डीमल्टीप्लेक्सर, डीमल्टीप्लेक्सर में वन is to many. यहीं पर देखिए concept, many is to one और या वन is to many. हमने सी एट सी नाइन दिखाया, आप चाहें तो C zero to C N लिख सकते हैं, यहाँ C zero to C N इधर भी हो सकता है, जितने नंबर आप चाहें जोड़ सकते हैं। हमको सिर्फ Communication लिंक मल्टीप्लेक्सर डीमल्टीप्लेक्सर के बीच ट्रांसमिशन करना है और वहाँ पर हमारे लिए सिंगल लिंक होगा। अब इससे क्या होगा कि अगर सी वन को डेटा ट्रांसफर करना है तो कर सकता है, इसके साथ भी कर सकता है, इसके साथ भी कर सकता है, इसके साथ भी कर सकता है। अब ये जो हमारा व्यवस्था है सिंगल लिंक का, ये एक्चुअल में देखिए किस तरह से काम करता है और मल्टीप्लेक्शन का काम कैसे होगा। तो हम अगर देखें यहाँ तो ये सिंगल चैनल है, सिंगल Communication केबल, केबल अलग नहीं है, दो नहीं है। केवल हमने क्या किया है कि अगर मल्टीप्लेक्सिंग के टाइप की बात करें तो सबसे पहला डिवीजन है frequency division multiplexing. Frequency division में क्या होगा, एक ही चैनल, इस ये हम इतना बड़ा इसलिए दिखा रहे हैं कि इस चैनल के बैंडविड्थ की बात करता है। ये बैंडविड्थ है। अब इस बैंडविड्थ पर क्या होगा कि इस तरह से डेटा का Communication होगा। मतलब सिंगल केबल में मल्टीपल फ्रीक्वेंसी के सिग्नल एक साथ मूव कर सकते हैं। और ये टेक्नोलॉजी कोई बहुत नई नहीं है, आपके लिए भी नई नहीं है। आप थोड़ा सा अगर विचार करेंगे तो केबल टेलीविज़न के सिंगल वायर से सारे चैनल आते हैं, हर चैनल का प्रसारण होता है, लेकिन हमारे टीवी में हर चैनल दिखाए भी जाते हैं, दिखता भी है, लेकिन केबल में जो वायर हम इस्तेमाल करते हैं वो तो सिंगल होता है एंटीना से। तो एंटीना से ज़्यादातर डायरेक्ट टू होम जो सिस्टम है, मतलब डिश एंटीना की अगर हम बात करें तो सिंगल केबल से सिर्फ एक ही टेलीविज़न नहीं चलते हैं। अगर केबल टेलीविज़न नेटवर्क को आप देखें तो एक ही केबल को पार्टीशन करके हजारों घर में कनेक्शन दिया जाता है और हर घर में वो चैनल देखे जाते हैं। तो आप सोच सकते हैं कि ये सिंगल जो केबल है, इस सिंगल केबल के बैंडविड्थ अधिक हैं और इस बैंडविड्थ में अलग-अलग चैनल एक साथ मूव करते हैं। मतलब हम इस तरह से इसको दिखा सकते हैं अगर आप चाहें कि यहाँ पर C one, C two, C three, C four, हम चार की बात करें, अगर एन हो तो अप टू सी एन, ये सारे एक साथ एक सिंगल केबल से मूव कर रहे हैं। और सिंगल केबल से मूव करके डीमल्टीप्लेक्सर के पास आए। अब डीमल्टीप्लेक्सर के पास जब आएंगे तो स्वाभाविक है कि हमें जो पैकेट भेजना होगा, जो मैसेज भेजना होगा, उसमें थोड़ी थोड़ी सी इससे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी। हमको बताना होगा कि हमारा पैकेट नंबर वन और वो सिस्टम नंबर सी फाइव को जाएगा। हर पैकेट में डेस्टिनेशन का एड्रेस देना होगा, सोर्स एड्रेस यहाँ आप ऐसे कर सकते हैं P one C one C five. अब आप समझ रहे हैं हमारे कहने का मतलब कि हमने एक साथ पूरे डेटा को नहीं भेज करके पैकेट वाइज भेज रहे हैं। Packet number one source address C one और डेस्टिनेशन एड्रेस सी फाइव। तो सी वन से डेटा चल के वो डेटा यहाँ से ऐसे मूव करेगा, ऐसे करेगा, यहाँ करेगा, यहाँ जाएगा, यहाँ पहुँच जाएगा। अगर हम यहाँ सी फाइव की जगह सी सिक्स कर दें तो, तो यहाँ नहीं जाके यहाँ चला जाएगा। इस बात को आप समझ रहे हैं। तो ये काम इस, इससे थोड़ा सा हम टेक्नोलॉजिकल लेवल पर डेवलपमेंट किए, मल्टीप्लेक्सर और डीमल्टीप्लेक्सर का इस्तेमाल किए। इससे फ़ायदा हो गया कि बहुत सारे जो केबल हमको लगाने थे इनसे हम बच गए, हमको ज़रूरत ही नहीं है। सिंगल केबल के थ्रू Communication कर लेंगे दो पॉइंट पे, और यहाँ पर चाहे जितने भी सिस्टम लगा दें, यहाँ की जितने भी सिस्टम लगा दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये जो व्यवस्था है ये है मल्टीप्लेक्सिंग। मल्टीप्लेक्सिंग कहता है कि बहुत सारे चैनल को एक कॉमन केबल से भेजने के लिए हमको मल्टीप्लेक्सर की ज़रूरत होगी, और उस कॉमन चैनल से बहुत सारे अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पर भेजने के लिए हमको डीमल्टीप्लेक्सर की ज़रूरत होगी। तो हमने मल्टीप्लेक्सर और डीमल्टीप्लेक्सर का बेसिक कॉन्सेप्ट समझा। यहाँ पर मेनी is to one और वन को ट्रांसमिट कर दिए, ये हमारा सोर्स हो जाएगा और ये हमारा डेस्टिनेशन पॉइंट है। तो सोर्स से चल के डेस्टिनेशन तक आया, डेस्टिनेशन से फिर वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया, वो जहाँ चाहें आप ले जा सकते हैं उसको। तो ये कॉन्सेप्ट जो है वो मल्टीप्लेक्सिंग है। अब फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग कहने का मतलब है कि सिंगल केबल पर अलग-अलग चैनल एक ही साथ मूव करेंगे पैरेलल। तो इसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी डिवीजन, क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग फ्रीक्वेंसी कहने का मतलब क्या है कि हमारा डेटा मान लेते हैं फाइल एफ वन है, फाइल एफ टू है, तो इसको हमने अलग कैरियर सिग्नल से इसको 100 गीगाहर्ट्ज़ पर कैरियर पर दे दिया, इसको 110 गीगाहर्ट्ज़ कैरियर फ्रीक्वेंसी, ये, ये कैरियर फ्रीक्वेंसी है और ये हमारा डेटा। तो इन दोनों को एक साथ मर्ज कर दिए और वो कैरियर इनका अलग है, इनका अलग है। एफ थ्री अगर फाइल है तो वो 120 गीगाहर्ट्ज़ पर मूव करेगा, एफ फोर है तो हो सकता है 150 गीगाहर्ट्ज़ पर हो। तो ये सारे सिग्नल अलग-अलग फ्रीक्वेंसी पर है और वो सिंगल केबल से होते हुए आगे बढ़ते हैं। इन्हीं को हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग एक ही केबल से अलग-अलग फ्रीक्वेंसी बैंडविड्थ के आधार पर साथ-साथ साइमल्टेनियसली मूव करते हैं, तो ये है फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। दूसरा कॉन्सेप्ट है time division multiplexing. Frequency division multiplexing का सीधा सा एग्जाम्पल आपने देख लिया कि एक ही केबल पर मल्टीपल चैनल मूव कर रहे हैं। दूसरा होता है time division multiplexing. Time division multiplexing का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है। केबल तो एक ही रहेगा, लेकिन वहाँ पर हमने क्या किया है, कुछ इस तरह का प्रोविजन बना रखा है कि ये टाइम ग्राफ में C one, C two, C three, C four, फिर सी वन, सी टू, इस तरह से मूव करेंगे। मतलब एक केबल से सिग्नल तो एक ही मूव करेगा, एक ही चैनल मूव करेगा, लेकिन टाइम स्लॉट अलग-अलग होगा, स्विचिंग होती रहेगी। मतलब अगर चार, चारों ही फ्रिक्वेंसी को जाना है सेकंड डेस्टिनेशन पर, तो हम क्या करेंगे, पहले सी वन के सिग्नल को भेजेंगे एक निश्चित टाइम तक। मान लेते हैं ये टाइम ग्राफ अगर हम बात करें तो ये जीरो से वन, वन से two, three, four, five, six, इस तरह से डिवीजन होगा। और ए, एक टाइम में जीरो टू वन में ट्रांसमिट हो रहा C one, one to two C two, two to three C three, three to four C four. अब फिर से हमने सी वन को नंबर दिया फोर टू फाइव में, सी टू को दिया five to six time slot में, मतलब हर एक सेकेंड या मिली सेकेंड कोई भी आप टाइम डिवीजन रख सकते हैं। इस तरह से ये डिसीजन हमने लिया कि हमारा केबल पर तो एक समय में एक ही सिग्नल जाएगा, लेकिन टाइम इंटरवल के आधार पर मूव करेगा और वो सीक्वेंशियली मूव करते जाएंगे। हर कंप्यूटर के मैसेज सोर्स टू डेस्टिनेशन या मल्टीप्लेक्सर टू डीमल्टीप्लेक्सर के बीच टाइम इंटरवल के आधार पर मूव करेंगे। वैसी स्थिति में क्या होगा कि एक समय में एक ही चैनल मूव कर रहा, फिर उसके बाद दूसरा चैनल आ रहा है, फिर तीसरा आ रहा है, फिर चौथा आ रहा है। इसको आप इस तरह से देख सकते हैं, किसी चैनल को आप जब टेलीविज़न में देखते हैं तो हम क्या देखते हैं कि कोई सीरियल चल रहा है, एक निश्चित टाइम तक सीरियल चल रहा है, उसके जस्ट बाद हमारा एडवर्टाइजमेंट आ जाता है। एडवर्टाइजमेंट अलग-अलग कंपनी का आता है, वो अलग-अलग मैसेज लेके आते हैं। तो सीरियल का मैसेज एक अलग है और बीच-बीच में हमने अलग-अलग टाइम इंटरवल पर एडवर्टाइजमेंट का जो मैसेज दिया हो कुछ इसी तरह से मूव करता है। आप सीरियल देखें, फिर एडवर्टाइजमेंट देखें, फिर सीरियल का पार्ट आएगा, फिर एडवर्टाइजमेंट का पार्ट आएगा। इस तरह से वो एक ही केबल पर अलग-अलग मैसेज भेजे जा रहे हैं, जो हमें यहाँ पर किसी भी पॉइंट पर चाहे तो हम उसको डिस्ट्रीब्यूट करके देख लें या एक साथ देख लें। तो टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग में एक विथ रेस्पेक्ट टू टाइम हम चैनल को स्विच ओवर करते हैं और एक ही केबल पर एक समय में एक ही चैनल या एक कंप्यूटर के डेटा को मूव करने की इजाज़त होती है और उस टाइम स्लॉट के आधार पर अलग-अलग चैनल को हम एलोकेशन करते हैं। तो यह है टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। लेकिन टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग में एक बात और ध्यान में रखना है, अगर हमने सारे चैनल को बराबर का अधिकार दिया ठीक से समझ लीजिए। जैसे इसको यहाँ पर हम देख लें, मान लेते हैं ये हमारा टाइम ग्राफ है, C one, C two, C three, C four, C five, C six, C, एक minute, C one, C two, C three, C four, इस तरह से डेटा मूव कर रहा है। मतलब सारे इनकमिंग चैनल को हमने एक बराबर का टाइम एलोकेट किया। इस पर्टिकुलर टाइम में सी वन, फिर C two, C three, C four, फिर सी वन, फिर सी टू, फिर सी थ्री, फिर सी फोर। तो इसमें समस्या क्या आएगी कि किसी पर्टिकुलर टाइम में हो सकता है कि सी वन कहता है कि हमें तो डेटा ट्रांसफर करना नहीं है, हम हमारा टाइम स्लॉट देने से क्या फ़ायदा है, हमको तो अभी कोई डेटा भेजना ही नहीं है। अगर सी वन अनाउंस करता है कि हमको कोई डेटा नहीं भेजना है, आप हमारे लिए टाइम अलॉट कर रहे हैं, तो इसका क्या मतलब है फिर? फिर तो टाइम का वेस्टेज है, उस टाइम तक आइडियल रहेगा, केवल इस पर कोई डेटा Communication नहीं होगा। और चूंकि हमने एलोकेट कर दिया सिंक्रोनाइज्ड मैनर में वन बाई वन, तो उसके लिए टाइम अलॉट है, आप भेजें या ना भेजें। तो प्रैक्टिकली देखा गया कि हम इस तरह का व्यवस्था नहीं करके हम एसिंक्रोनस ट्रांसफर मोड में जाएंगे। एसिंक्रोनस ट्रांसफर मोड कहता है कि अगर सी थ्री के बाद सी फोर को डेटा नहीं भेजना है तो उस टाइम में जो भी लाइन में है उनको भेजिए, सी वन को भेजिए, फिर सी टू को भेजिए, फिर हो सकता है सी थ्री बोले कि हमें नहीं ट्रांसफ़र करना है तो फिर से सी वन को भेज दीजिए, फिर सी थ्री कहता है कि नहीं अब हमें भी भेजना है तो सी थ्री को भेजिए, फिर सी फोर को भेजिए। इस तरह से मतलब अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट अगर हम अरेंज करें, टाइम मल्टीप्लेक्स करें, इसको हम बोलते हैं एसिंक्रोनस ट्रांसफ़र मोड, जिसमें आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो आपको मौका मिलेगा, आप इंटरेस्टेड नहीं हैं तो आपको हम टाइम एलोकेट नहीं करेंगे, जो क्यू में हमारे पास आ रहे हैं उन्हीं को हम डेटा भेजते रहेंगे। यह है asynchronous transfer mode. Time division multiplexing synchronous भी हो सकता है, एसिंक्रोनस भी हो सकता है। सिंक्रोनस मीन्स सबको बराबर का राइट हमने दिया, और एसिंक्रोनस में प्रायोरिटी सेट कर दिया, जो इंटरेस्टेड है वो डेटा ट्रांसफर करेंगे, जिनको इंटरेस्ट नहीं है वो नहीं भेजेंगे। तो ये दोनों टेक्निक हमारे डेटा ट्रांसमिशन में इस्तेमाल किए जाते हैं, और वो गाइडेड मीडिया हो अनगाइडेड मीडिया हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों में यही व्यवस्था हम लगाते हैं। और ये इलेक्ट्रॉनिक Communication की बात हो रही है। लेकिन क्या होगा जब ऑप्टिकल Communication की बात होगी, मतलब नंबर तीन वेव डिवीजन Multiplexing। देखिए वेव डिवीजन Multiplexing में ये व्यवस्था हम लागू नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारा सिग्नल जो है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है ही नहीं, वो तो ऑप्टिकल फॉर्म में है। तो ऑप्टिकल मैसेज को जब भेजना होता है तो यहाँ पर देखिए हमने बना रखा है, यहाँ पर आप गौर से देखें तो C one, C two, C three और भी हो सकते हैं, और भी बहुत सारे यहाँ पर हम इस पॉइंट पर हम मल्टीप्लेक्स कर रहे हैं और यहाँ आने के बाद हम डीमल्टीप्लेक्स कर रहे हैं और यहाँ पर फिर C five, C six, C seven and so on. यहाँ भी बहुत सारे मल्टी सिग्नल हो सकते हैं, यहाँ भी बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन इनके बीच जो ट्रांसमिशन हो रहा है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल नहीं है, वो लाइट पार्टिकल है। फोटोन पार्टिकल से ट्रांसमिशन की बात हम कर रहे हैं। तो फोटोन पार्टिकल में मल्टीप्लेक्सिंग के लिए ये जो डिवाइस आप देख रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं प्रिज्म। तो मल्टीप्लेक्सिंग का काम भी प्रिज्म के द्वारा हो रहा है और ये भी प्रिज्म है जो डी मल्टीप्लेक्सिंग का काम कर रहा है। यहाँ पर जो सिग्नल हम देते हैं एक खास एंगुलर मूवमेंट के आधार पर रिफ्लेक्ट होता है और उसी के आधार पर उसको हम वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, फिल्टर लगा लेते हैं और उस यहाँ पर अलग-अलग फ्रिक्वेंसी का फिल्टर होगा। जिस तरह यहाँ पर हमने मिक्स किया, यहाँ पर इसको सेपरेट कर लेंगे और अलग-अलग फ्रिक्वेंसी यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। और इस तरह के मल्टीप्लेक्सिंग डीमल्टीप्लेक्सिंग का काम हम ऑप्टिकल केबल में देख लीजिए, फाइबर ऑप्टिक केबल की बात हो रही है, यहाँ पर गाइडेड अनगाइडेड मीडिया की बात हो रही थी, कॉपर डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो रही थी, लेकिन ये फाइबर डिस्ट्रीब्यूशन की बात है। फाइबर ऑप्टिक केबल में हम लोग वेव डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग का इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पर डेटा ट्रांसफ़र किया जाता है। तो हम आशा रखते हैं कि मल्टीप्लेक्सिंग का बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। और जब भी हमको लॉन्ग रेंज में डेटा कम्युनिकेशन की ज़रूरत होगी, अब देखिए यहाँ जो सोर्स और डेस्टिनेशन का डिस्टेंस की है ये अब कोई मायने नहीं रखता। सिंगल केबल पर हमने एक बार मल्टीप्लेक्स कर दिया, उसको दो सौ किलोमीटर ले जाए, चार सौ किलोमीटर ले जाए, एक हज़ार किलोमीटर ले जाए, कोई डिस्टेंस मायने नहीं रखता है। इलेक्ट्रिक करंट की स्पीड या लाइट की स्पीड तो हमको पता ही है, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड। तो दुनिया के किसी भी कोने में जाना हो तो कितना समय लगेगा उसको, वो तो पूरी पृथ्वी का चक्कर एक सेकेंड के अंदर छः सात चक्कर लगा सकता है। तो दुनिया के किसी भी पॉइंट पर हमारा सिस्टम हो, सोर्स हो, डेस्टिनेशन हो, वो बहुत जल्दी वहाँ पर पहुँच सकता है सिग्नल। इसलिए सिंगल केबल पर इसके थ्रूपुट को हमने बढ़ाया। अब जहाँ पर बहुत सारे केबल की ज़रूरत है उसके जगह पर एक ही सिग्नल हमने लगाया। यहाँ पर थोड़ा सा हमको मल्टीप्लेक्सर और डीमल्टीप्लेक्सर का इस्तेमाल करना पड़ा, जिसके आधार पर हम आसानी से सिग्नल ट्रांसमिशन को आसान कर पाए। और यही मकसद था हमारे मल्टीप्लेक्सिंग टेक्निक का। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर कुछ नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।